जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल All Sarkari Form पर। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार विधानसभा सचिवालय भर्ती 2024 के बारे में। जी दोस्तों, बिहार विधानसभा में सचिवालय में सिक्योरिटी गार्ड, ड्राइवर, डीईओ यानी डाटा एंट्री ऑपरेटर आदि पदों पर बहुत बड़ी भर्ती आई है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बिहार सचिवालय भर्ती के बारे में पूरी जानकारी देखने वाले हैं, जिसमें आपको 10वीं और 12वीं पास विद्यार्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जिसमें आपको सैलरी, सिलेबस, आवेदन फीस आदि पूरी जानकारी इसके बारे में बताने वाले हैं। और दोस्तों इसका नोटिफिकेशन आप यहाँ पे देख सकते हैं जारी हो चुका है। यह रहा डाटा एंट्री ऑपरेटर का, जिसके लिए एक एक दो हज़ार चौबीस से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू है तथा अंतिम तिथि इसका 21 जनवरी 2024 रहने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपका ड्राइवर के लिए है, ये आपका कार्यालय परिचार यानी ऑफिस अटेंडेंट के लिए तथा ये आपका सिक्योरिटी गार्ड के लिए, जो 1 जनवरी 2024 से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हुआ है तथा 21 जनवरी 2024 तक इसके लिए अंतिम तिथि रहने वाला है। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम बिहार विधानसभा सचिवालय भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी देखने वाले हैं, जिसमें आपको इसमें आपको क्या सैलरी मिलने वाला है, आपका सिलेबस क्या रहने वाला है आदि पूरी जानकारी देखने वाले हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो पसंद नहीं आए तो आप वीडियो को वीडियो पसंद आए तो आप लाइक कर सकते हैं। अगर वीडियो पसंद नहीं आता है तो वीडियो को डिसलाइक कर सकते हैं तथा आप हमें कोई भी सुझाव देना हो तो कमेंट बॉक्स में सुझाव दे सकते हैं। दोस्तों 636 सब्सक्राइबर हमारे पूरे हो चुके हैं, आप जल्द से जल्द 650 सब्सक्राइबर पूरे कीजिए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया हुआ है। जी दोस्तों ये लिंक है बिहार विधानसभा सचिवालय भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी के लिए। इस आपको ये आर्टिकल का लिंक दिया हुआ है जहाँ पे आप आके ये आर्टिकल पढ़ सकते हैं। अगर आपको डायरेक्ट आना है तो आप सर्च कीजिएगा गूगल पर जस्ट All Sarkari Form. Search करने के बाद आपको All Sarkari Form dot com का होम पेज दिखाई देगा। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाइएगा All Sarkari Form के होम पेज पे। आपको लेटेस्ट जॉब में 10वीं 12वीं पास के लिए बिहार सचिवालय भर्ती 2024 देखने को मिल जाएगा। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाइएगा जहाँ पे बिहार सचिवालय भर्ती से संबंधित पूरी जानकारी दी हुई है। तो इसमें हम आपको इसमें सैलरी, इसमें आपका उम्र सीमा क्या रहने वाला है, योग्यता, आपका क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, आपको इसमें किस पद के लिए कितने पोस्ट है आदि पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो आपको बता दें कि बिहार लेजिस्लेटिव असेंबली सेक्रेटरिएट की तरफ से यह भर्ती आई हुई है, जिसमें 1 जनवरी 2024 से लेकर 21 जनवरी 2024 तक इसके लिए ऑनलाइन आवेदन होने वाला है। तथा security guard, office attendant, data entry operator तथा ड्राइवर के पद पर भर्ती है, जिसमें आपको टोटल एक सौ तिरासी पदों पर भर्ती होने वाली है। दोस्तों इसमें आपको बता दें कौन अप्लाई कर सकता है, तो all India male and female candidate apply कर सकते हैं। जी दोस्तों ऑल इंडिया से मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। उसके बाद से फ्रेंड्स आप इसमें पोस्ट देख सकते हैं। सिक्योरिटी गार्ड के लिए 80 पोस्ट है, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 40 पोस्ट है, ड्राइवर के लिए 9 पोस्ट है तथा ऑफिस अटेंडेंट के लिए 54 पोस्ट है। इस प्रकार से दोस्तों एक सौ तिरासी पदों पर भर्ती आई हुई है। उसके बाद से फ्रेंड्स इसमें फॉर्म फी क्या लगने वाला है बता दें तो सिक्योरिटी गार्ड के लिए आपका जनरल, ओबीसी और अदर स्टूडेंट के जितने भी मेल कैंडिडेट होंगे उनको छः सौ पचहत्तर रुपया लगने वाला है तथा एस सी, एस टी और ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए एक सौ अस्सी रुपये लगने वाला है। उसके बाद से दोस्तों डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए बता दें जनरल, ओबीसी और अदर स्टेट के अभ्यर्थियों से छः सौ रुपये तथा एस सी, एस टी और ऑल कैटेगरी फीमेल से एक सौ पचास रुपये तथा ड्राइवर और ऑफिस अटेंडेंट के लिए आपको चार सौ लगने वाला है जनरल, ओबीसी और अदर स्टेट के तथा एस सी, एस टी और फीमेल के लिए सौ रुपया इसके लिए ऑनलाइन आवेदन फीस लगने वाला है, जिसका आप ऑनलाइन आवेदन जिसके लिए ऑनलाइन आवेदन आप ऑनलाइन आवेदन फ़ी का भुगतान आप ऑनलाइन माध्यम से डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड आदि नेट बैंकिंग द्वारा कर सकते हैं। उसके बाद से फ्रेंड्स इसमें सैलरी आपको बता दें तो सिक्योरिटी गार्ड के लिए इक्कीस हज़ार से लेकर उनतीस उनसठ हज़ार उनहत्तर हज़ार सॉरी दोस्तों इक्कीस हज़ार से लेकर उनहत्तर हज़ार तक मिलने वाला है। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार तक मिलने वाला है। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे सैलरी दिया हुआ है तथा इसके अलावा आपको अन्य भत्ता तथा जो सुविधाएँ होती है वो भी दिया जाता है। उसके बाद से फ्रेंड्स इसके बाद इसके बाद एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को देख लेते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको बता दें कि सभी पदों के लिए अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया, जिसमें अब अगर आपको एज लिमिट बताएं तो सिक्योरिटी गार्ड के लिए आपका 18 से 25 वर्ष रहना चाहिए, जो एक एक दो हज़ार चौबीस के अनुसार कैलकुलेट किया जाएगा। तथा आपको ड्राइवर, ऑफिस अटेंडेंट और डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए 18 से सैंतीस वर्ष रहना चाहिए, जिसके लिए आपको एक आठ दो हज़ार तेईस के अनुसार कैलकुलेट एज किया जाएगा। उसके बाद से फ्रेंड्स इसमें आपको क्वालिफिकेशन की बात करें तो सिक्योरिटी गार्ड के लिए ट्वेल्थ पास होना चाहिए। इसके अलावा आपको सिक्योरिटी गार्ड में फिजिकली फिट भी होना चाहिए। उसके बाद ड्राइवर के लिए टेंथ पास है तथा ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। ऑफिस अटेंडेंट के लिए अगर आप सिर्फ 10वीं पास है तो आप इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। तथा डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको ट्वेल्थ पास होना चाहिए, प्लस आपके पास कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए और टाइपिंग होना चाहिए। उसके बाद से फ्रेंड्स इसका सिलेक्शन प्रोसेस बताएं तो दोस्तों इसमें अलग अलग पदों के लिए अलग अलग सिलेक्शन प्रोसेस रखा गया है। तो यहाँ पे रिटन टेस्ट वाला होगा, स्किल टेस्ट, डॉक्यूमेंट तथा मेडिकल टेस्ट होगा। आपको बता दें कि ऑफिस अटेंडेंट और ड्राइवर के लिए आपको डायरेक्ट भर्ती दी जाने वाली है। हम चारों पदों पर यानी security guard, driver, office attendant तथा डाटा एंट्री ऑपरेटर पर एक सेपरेट वीडियो आपको बनाकर बहुत जल्द देने वाले हैं। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, आपको इसका नोटिफिकेशन जल्द ही मिल जाएगा कि किस पोस्ट के लिए कैसे आपको सिलेक्शन होता है तथा किस पोस्ट में यानी ऑफिस अटेंडेंट में क्या काम होता है, जिसका आपको डायरेक्ट इंटरव्यू के द्वारा इसका सिलेक्शन किया जाएगा। उसके बाद से फ्रेंड्स आपको इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है तो बता दें। सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑनलाइन अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया गया है, यहाँ पे भी तथा नीचे आइएगा तो आपको नीचे भी अप्लाई ऑनलाइन का यहाँ पे लिंक दिया गया है। जस्ट आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप इस पेज पे आ जाइएगा जहाँ पे बिहार विधानसभा सचिवालय का यहाँ पे दिया गया है पोस्ट, यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर का दिया गया है। उसके बाद से ये नहीं, ये डाटा एंट्री ऑपरेटर का, ये सुरक्षा प्रहरी यानी सिक्योरिटी गार्ड का, ये पोस्ट ड्राइवर, ये पोस्ट ऑफिस अटेंडेंट। तो आपको जिस किसी के लिए भी अप्लाई करना हो जस्ट उसके नीचे अप्लाई नाउ का बटन दिया गया, जस्ट इस पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये पेज ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको सबसे पहले न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है, जिसके बाद से ये पेज ओपन होगा। इसमें आपको सभी डिटेल को फिल कर लेना है तथा रजिस्टर कर लेना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको आपके फ़ोन पे रजिस्ट्रेशन आईडी तथा पासवर्ड मिल जाएगा, जस्ट उसको लिख लेना है तथा यहाँ पे रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन करना है तथा उसके बाद से आपको फॉर्म फ़ी पूरा भरना है अच्छा से। उसके बाद से फॉर्म फ़ी जो लगने वाला है उसका भुगतान करना है तथा उसके बाद से फाइनल सबमिट कर देना है तथा उसका एक प्रिंट आउट निकाल कर जरूर ले लेना है। यहाँ पे दोस्तों इसके बारे में पूरी जानकारी दे दिया गया है, आपको फॉर्म फ़ी का डिटेल भी ऊपर बता दिया हम। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप के द्वारा आसानी से इसके लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और अगर आपको फॉर्म भरने में कोई भी दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है या आप अपना फॉर्म हमारे माध्यम से भरवाना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कांटेक्ट करने के लिए नीचे आपको यहाँ पे सोशल मीडिया ग्रुप का लिंक दिया गया है, जिसमें आप हमारे व्हाट्सअप ग्रुप पर जुड़कर या आप हमको इंस्टाग्राम पे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं और अपना फॉर्म हमसे भरवा सकते हैं। उसके बाद से फ्रेंड्स इसके लिए डेट आपको बता दें एक जनवरी 2024 इसके लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हुआ तथा इक्कीस जनवरी 2024 तक इसके लिए अंतिम तिथि रहने वाला है। उसके बाद से फ्रेंड्स आप नीचे आइएगा तो आपको यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिया गया है, जहाँ पे क्लिक करने के बाद आप।
डायरेक्ट ऑफिशियल वेबसाइट पहुंच जाएंगे। तथा यहाँ पे आपको सिक्योरिटी गार्ड, ड्राइवर, डीओ तथा ऑफिस अटेंडेंट चारों का नोटिफिकेशन का लिंक दिया गया। जस्ट आपको इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नोटिफिकेशन खुलकर आ जाएगा, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं तथा इसमें आप पूरी जानकारी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये हम एक शॉर्ट वीडियो बनाए हैं इसके ऊपर कि बिहार विधानसभा सचिवालय की तरफ से एक नई भर्ती आ चुकी है। हम इस पर सिक्योरिटी गार्ड, ड्राइवर, डीओ तथा ऑफिस अटेंडेंट के लिए सेपरेट वीडियो भी बनाकर बहुत जल्द अपलोड करने वाले हैं। तो आप मेक श्योर हो कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, जहां पे आपको ऐसी फॉर्म और सरकारी जॉब की जानकारी मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से हम आपको बिहार सचिवालय वैकेंसी से संबंधित लगभग पूरी जानकारी बता दी। अगर आपको कोई भी सवाल रहता है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके सवाल का जवाब जरूर देंगे। तो दोस्तों, इसी प्रकार के वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे सोशल मीडिया ग्रुप का लिंक दिया गया है, जहाँ पे WhatsApp, YouTube, Telegram, Facebook, Instagram आदि को फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे आपको ऐसी सरकारी जॉब और सरकारी भर्ती की जानकारी मिलती रहती है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।